गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, आज हम हिंदी में विशेषण के जो हमारे बचे हुए दो भेद थे, उनके बारे में पढ़ेंगे। वो जो दो भेद हमारे रह गए थे, वो थे परिमाणवाचक और दूसरा सार्वनामिक विशेषण। तो सबसे पहले हम परिमाणवाचक विशेषण के बारे में जानेंगे कि परिमाणवाचक विशेषण क्या होते हैं। परिमाणवाचक विशेषण बच्चों, जैसे कि नाम से ही आपको पता है, परिमाण यानी माप तोल करना, ओके, किसी चीज़ को माप तोल करना, किसी चीज़ को नापना, यानी जिन विशेषणों से संज्ञा व सर्वनाम शब्दों के माप तोल की विशेषता का बोध हो, उन्हें परिमाणवाचक विशेषण कहा जाता है। यानी वे विशेषण शब्द जिनसे हमें संज्ञा या सर्वनाम यानी विशेष्य के मापतोल की विशेषता का पता चलता है, उन्हें परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जिनसे हमें पता चलता है कि संज्ञा व सर्वनाम में कितनी मात्रा है, कितना उनमें उनमें माप है, ओके। परिमाणवाचक विशेषण के प्रकार हैं आगे बच्चों। परिमाणवाचक विशेषण के दो प्रकार होते हैं, जैसे कि हमारे पास संख्यावाचक विशेषण था ना, उसी तरह ही परिमाणवाचक विशेषण के भी दो प्रकार होते हैं। पहला है निश्चित परिमाणवाचक, दूसरा है अनिश्चित परिमाणवाचक, ओके। तो निश्चित परिमाणवाचक में क्या होता है, जिन विशेषणों से संज्ञा व सर्वनाम के निश्चित माप तोल का बोध हो, यानी जिन विशेषणों से संज्ञा व सर्वनाम के निश्चित माप तोल का, यानी निश्चित जिसका हमें पक्का पता है कि इतना ही माप होगा, इतना ही इसका तोल होगा, ठीक है, जिनमें हमें फिक्स पता है, निश्चित पता है, पक्का पता है, उन्हें हम बोलते हैं निश्चित परिमाणवाचक, जिसमें संज्ञा व सर्वनाम का जो मापतोल है वो दिया हुआ होता है, फिक्स होता है, ठीक है, उन्हें हम निश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे कि दो लीटर, दो किलो, दो किलोमीटर, ओके, इसमें हमें पता है कि हमारे पास कितना, कितनी मात्राएँ हैं वस्तुओं की, उन्हें हम निश्चित परिमाणवाचक कहते हैं। एग्जाम्पल है, राम बाजार से दो लीटर दूध लाया। इसमें बच्चों हमें पता है कि हम दूध कितना लेके आए हैं, राम कितना दूध लेके आया है, दो लीटर, तो इसमें पक्का पता है, हमें निश्चित पता है, तो ये होता है परिमाणवाचक विशेषण। आगे है अनिश्चित परिमाणवाचक। जिन विशेषणों से संज्ञा व सर्वनाम के निश्चित माप तोल का बोध न न हो, यानी इसमें तो हमें पक्का पता था कि जो संज्ञा सर्वनाम है उनके पास कितनी मात्रा में वस्तु है, इसमें हमें जिसमें निश्चित ना पता हो, ठीक है, पक्का ना पता हो हमें, जैसे कि थोड़ा नमक, बहुत सी या कुछ चीनी, ओके, मैंने कुछ नमक खरीदा, मैंने कुछ नमक खरीदा, यहाँ पे नमक की मात्रा निश्चित नहीं है कि कितना नमक खरीदा, एक किलो खरीदा, दो किलो खरीदा, कितना खरीदा, तो यहाँ पे सिर्फ यहाँ पे क्या है, अनिश्चित परिमाणवाचक, ये कुछ यहाँ पे क्या है, कुछ अनिश्चित परिमाणवाचक को दर्शाता है, ओके।
आगे बच्चों हमारे पास दूसरा है, सार्वनामिक विशेषण किसे कहते हैं? सार्वनामिक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण क्या होते हैं? जैसे कि नाम से पता है, सार्वनामिक यानी सर्वनाम, यानी जब कोई सर्वनाम किसी संज्ञा संज्ञा से पहले लगकर उसकी विशेषता बताने का काम करता है तो उसे सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। यानी जब कोई सर्वनाम, यानी जब किसी वाक्य में सर्वनाम संज्ञा से पहले आकर उसकी विशेषता हमें बताता है, उसकी क्वालिटी हमें बताता है संज्ञा की, तो वो होते हैं सार्वनामिक विशेषण। जैसे कि ये सार्वनामिक है, ये, वे, कोई, मेरी, ये सारे सर्वनाम हैं। जब ये सारे सर्वनाम संज्ञा से पहले आ जाते हैं और उसकी हमें विशेषता बताते हैं तो वहाँ सार्वनामिक विशेषण होता है। जैसे कि मेरी पुस्तक यह है, ठीक है, पुस्तक यहाँ पे संज्ञा है, लेकिन संज्ञा से पहले क्या आ गया, यहाँ पे सर्वनाम आ गया है, तो यहाँ पे क्या हुआ, सार्वनामिक विशेषण। मेरी पुस्तक यह है, यानी यह मेरी पुस्तक है। ओके, तो यहाँ पे क्या है, ये सार्वनामिक विशेषण है। जैसे कि कौन लोग थे वे, यानी कौन लोग थे वे, संज्ञा है, संज्ञा से पहले सर्वनाम आ गया है, तो यहाँ पे भी सार्वनामिक विशेषण हुआ। यानी मेरी और कौन, ये दोनों शब्द हमारे यहाँ पे संज्ञा से पहले आकर उसकी विशेषता को बता रहे हैं, तो ये सार्वनामिक विशेषण हुआ। ओके, तो बच्चों ये आपको अपनी नोटबुक में लिखना है और इसको अच्छे से लर्न करना है। ओके।